तो दूस्तो आज की इस वीडियो में आप लोगोगो पाकिस्टान को लेके हाली में हुए दो बड़े और महत्योपोर्ण डेवलापमेंट के बारे में बताऊंगा जिन मैंसे सबसे पहला अफडेट तो पाकिस्टान के हंगोर क्लास सबमरीन को लेके है जहाँ पे बताया जा रहा है कि चाना के तरफ से जो पाकिस्तानी नेवी के लिए हंगुर क्लास के सब्मरीनों को निर्वान किया जा रहा है उसमें जर्मनी के तरफ से MKU के इंजिन देने से मना कर दिया गया जबकि दोस्तों वीडियो के सबसे आखरी हिस्से में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे अब पाकिस्तान चाइनीज मेर्ट टेकनोलोजी को लेके परिशान होने के बाद अब फिर से एक बार अमेरिका से अपने रक्षा जरूरतों को पूरा करने के लिए अमेरिका के सामने ह किया हुआ MTU 12V369 डिजल इंजिन सप्लाई करने से रिफ्यूज कर दिया गया है मतलब अब जर्मनी चायना को सब्मरीनों में इस्तेमाल होने वाले इंजिनों का सप्लाई नहीं करेगा दोसर बैसिकले चायना इन इंजिनों को अपने सब्मरीनों के लिए नहीं बलकि पाकिस सब्मरीनों को लेके समझोता हुआ है जिनमें पहला सब्मरीनो के काम अल्रीडी चायना में शुरू हो चुका है। AIP सिस्टम तो दूर का वाद अन्य एक्वेपमेंट भी इसमें लैज हो सकेगा की नहीं इसके उपर सवाल बना हुआ है। चाइना के द्वारा पाकिस्तान के सामने चाइनीज मेड रिवर्स इंजिनियरिंग इंजिनों का भी पेशकश रखा गया था। द्वारा दो युवान क्लास के S-26T सब्मरीन थाइलेंड को बेचने का इरादा किया गया। जहाँ पे जर्मनी के द्वारा निर्मान किया हुआ ऐसे ही इंजिनों के इस्तिमाल का इरादा चायना के तरफ से रखा गया था लेकिन जर्मनी को जब इस बात का भनक लगा तब इस तरीके के डील को जर्मनी के द्वारा ब्लॉक कर दिया गया। जबकि खाली Thailand के दील को ही जर्मनी के द्वारा ब्लोक नहीं किया गया बलकि बाकी के इंजिनों के सप्लाई की इरादे को भी रत करते हुए पाकिस्तान के लिए भी निर्मान किया जाने वाले सब्मरीनों के इंजिनों को भी देने से अब मना किया जा रहा है। पाकिस्तान के जो आर्मी के चीफ है मतलब जनरल कमर जावेद वाजवा के तरफ से भी हाल फिलाल में अपने मेडिया को जानकारी दिया गया कि जर्मनी ने MTU-12V-396 डिजल इंजिन देने से मना किया है पर पाकिस्तान के आर्मी चीफ के तरफ से ये जानकारी नहीं दिया गय इंजिनों के उपर वरोसा नहीं करता है और थाइलेंड नहीं चाहता है कि उसके बेड़े में सामिल होने वाले सबमरीनों में चाइनिस इंजिन हो इस बजा से एक तरफ से माना जा रहा है कि थाइलेंड अव डिल को जल्दी रद भी कर देगा दोस्तों आपके जानकारी के जो इन सबमरीनों को खरीद रहा है इसमें पाकिस्तान अपने बाबर मिसाइलों को भी इंटिग्रेट करना चाहता है जिसे लेके पाकिस्तान का दावा है कि ये एक सबमरीन लांच क्रूज मिसाइल है जिसमें परवानू हत्यारों को भी लगा जा सकता है पाकिस्तान इन हं और अजूबा देश है जो जुगारू चीजों को जोड के जवरदस्ती के इस लिश्ट में अपना नाम को शामिल करना चाता है। एक रैली में स्लिफ आफ टांग के तहट नाम लेते हुए ये भी वताया गया कि ये असल में अमेरिका का साजिश है। खायना के पढले से हटाके अमेरिका के पढले के तरफ करना चाता है। गमजोर करते हुए चाइना के साथ रिष्टे को मजबूत किया गया था। पाकिस्तानी आर्मी का सोच था कि जिस तरीके के हतियार वेस्टन देशों से अब तक पाकिस्तान को मिला है उन हतियारों को काउंटर करने लायक हतियार चाइना भी पाकिस्तान को देगा। पर बीते कुछ सालों के चाइनीज हत्यारों के experience पाकिस्तानी आर्मी के लिए काफी भारी रहा। पाकिस्तान के बेडे में जिन चाइनीज हत्यारों को शामिल किया गया खास करके main battle tank, artillery, defense equipment, इन में से जादतर equipment, faulty निकला और पाकिस्तानी आर्मी फिलाल इन equipment को लेके भुगत वी रहा है और दोस्तों वीडियो के पहले हिस्ते में भी आप लोगों को बताया कि कैसे चाइना से खरदे जाने वाले सब्मरीन के deal के उपर भी western देशों का प्रभाव है और कैसे अगर western देश चाता है तो चाइना के deal को भी एक तरीके से प्रभावित कर सकता है ऐसे में पाकिस्तानी आर्मी को अब समझ आ चुका है कि चाइना के साथ जाके उसे जादा कुछ फाइदा होने वाला है नहीं बलकि नुकसान ही नुकसान है जिनमें पाकिस्तान को मिलने वाला तो कुछ है लेकिन पाकिस्तान के हाथ से जाने वाला सब कुछ है चाहे हो अगस्टा 90 क्लास के सब्मरीन के अपग्रेशन प्रोजेक्ट हो या फिर मिरास सिरिस के एरक्रेप्टों के अपग्रेशन हो इवन दोस्तो पाकिस्तान का एकोनोमी भी इतना स्ट्रॉंग नहीं है कि वो इन हत्यारों को रिप्लेस कर सके जबकि बिना वोस्तेन देशों के मजद से इन हत्यारों के अपग्रेड करना या फिर काम चलाओ बनाए रखना पाकिस्तान के लिए भी फॉसिबल नहीं है और दोस्तो बाजवा के हाली में दिये गए बयान के बाद यह आसानी से पता चल रहा है कि पाकिस्तानी आर्मी अव वेस्टेन देशों के तरफ जाने के लिए कितना अधिक उतावला है और चाइनिस ब्लोक में रहके पाकिस्तानी आर्मी को इतने दिन में कितने नुकसान दोस्तो बाजवा के द्वारा दिया गया बयानों में से कई सारे पार्ट शोशल मीडिया में भी एवेलेवल है यहापे आप लोगों को साफ साफ यह भी सुनने को मिल जाएगा कि बाजवा अमेरिका के साथ एक बैलेंसिंग रिलेशन्शिप चाहता है बाजवा के द्वार नहीं पाकिस्तान के प्राइम मिनिश्टर के तरफ से बताया जा रहा है कि उनके खिलाफ कॉंस्वरेशन्शिय असल में अमेरिका ही कर रहा है दोस्तो बैलेंसिंग निती के बयान आने के बाद यह साफ हो चुका है कि पाकिस्तान के आर्मी किसी भी हालत में अमेरिका के जाता है और पाकिस्तान चाहता है कि जो CPAC project में अब तक China के द्वारा fund किया जा रहा था उसमें America fund करे ता कि ओर China के चंगूल से बाहर आकर Somewhere나 पड़ले में आ सके पर America के द्वारा इस बात को संपुर्ण donate refuse कर दिया गया दोसे फिलाल पाकिस्तानी आर्मी के तरफ से अमेरिका के तरफ जुकाओ दिखाने का एक बहुत बड़ा रिजन ये है कि चायना देता तो है लेकिन उसके बदले डवल वापफस लेता है जिस कारण पाकिस्तान गंगाल होते जा रहा है जबकि अमेरिका अब तक जितना भी प प्रश्या के मुद्दे के कारण फिलाल कंडिशन भी पाकिस्तानी आर्मी के लिए काफी suitable है जहापे अमेरिका तुरंथी पाकिस्तान के पुराने गलतियों को माप करके उसे accept कर सकता है पर पाकिस्तान भूल चुका है कि इस दर्मियान काफी कुछ बदल गया है और अब अमे लेके जैसे पाकिस्तान फाइदा हासिल नहीं कर पाएगा तो दोस्तों यह था आज का वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो से लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को ही प्रेस कर दीजिए ताकि आप मे वीडियो देख पाए सबसे पहले जैहिन